वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं न्यूजीलैंड और इंडिया के बीच जो वार्म अप मैच होगा इसके बारे में। तो गाइस देखिए, सबसे पहले तो नाइट वाला जो मैच खेला गया उसके लिए आपको कॉन्ग्रेचुलेशन, जो टी टेन का मैच हमने खेला, लगभग 200 पॉइंटों की लीड से हमने स्मॉल लीग में विनिंग की है, और वो भी उन यूजर्स को हरा के जो पेड टीम्स देते हैं। तो उम्मीद करता हूँ वैसे सबने विन किया है, कोई बताने वाली बात है नहीं, क्योंकि विनिंग एक पॉइंट से भी होती है और हार एक पॉइंट से भी होती है। तो चाहे 200 पॉइंट ले लो चाहे 300 पॉइंट ले लो, विनिंग अमाउंट वही आने वाला है, लॉस होगा तो वही अमाउंट जाएगा। तो कॉन्ग्रेचुलेशन नाइट में वन साइडेड विनिंग के लिए। आप देखिए अभी आप जिस मैच की वीडियो देख रहे हो न्यूजीलैंड और इंडिया के मैच की, ये मैच वार्म अप मैच है। वार्म अप मैच का मतलब हो गया कि ये मैच स्मॉल लीग के पर्पज से बहुत ही कम खेलने वाला और ग्रैंड लीग के पर्पज से बहुत मस्त। अब मैं आपको इस मैच में ग्रैंड लीग के लिए ही जो इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो देने वाला हूँ, क्योंकि स्मॉल लीग के लिए हमारे पास और भी अच्छे खासे मैचेस अवेलेबल है। सेम टाइम पे जिम्बाब्वे और वेस्ट इंडीज का, देखिए आज मैं अगर सही बात बोलूँ ना, आज सारे मैचेस रिस्की है सिवाय ओमान डी टेन टूर्नामेंट के। अभी ई सी एस के जो क्रोएशिया का जो अभी टी टेन का पहला मैच है वो इतना ज़्यादा रिस्की है कि मैंने वीडियो तक नहीं बनाई, क्योंकि अगर मैं वीडियो बना दूंगा तो फिर आप लोगों को पता ही है आपको टीम देना लाजमी है, और फिर वो इतना ज़्यादा रिस्की है कि भाई हार गए तो फिर आप मुझे ले लोगे, है ना। तो ये चीज़ें। बाकी देखिए अब इस मैच पे ध्यान देना न्यूजीलैंड और इंडिया के ऊपर। मैं आपको जो भी मैच की इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन से वो बताऊंगा, कैसे आपको स्मॉल लीग की टीम रेडी करनी है और स्पेशली ग्रैंड लीग में आपको क्या करना है। बट उससे पहले एक बात मैं आपको याद दिला दूं, जो यूजर्स ऐसे हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, वीडियो को लाइक जरूर कर देना, क्योंकि काफ़ी कम लाइक सभी आप लोग कर रहे हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है टेलीग्राम से ज्वाइन होना, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। अभी अगर आप मुझसे पूछोगे कि भाई टेलीग्राम पे ज्वाइन क्यों होना है, तो ज्वाइन होना है टॉस के बाद जो फाइनल टीम आएगी ना, चाहे वो आप स्मॉल लीग की ले लो या ग्रैंड लीग की ले लो। अभी देखो मैंने आपको कित-, मैंने आपको पता नहीं कितनी बार बोला होगा कि टॉस कितनी इंपॉर्टेंट है। हर बार मैं बोलता हूं, टॉस नहीं आई थी, मैंने टीम नहीं दी थी, एक्सटेंडेड हो गई थी, नाइट वाले मैच की बात कर रहा हूं मैं ये, है ना। जैसे ही टॉस आई तुरंत टीम चेंज की, तुरंत टीम चेंज की, तुरंत खतरनाक वाली विनिंग भी आई। तो बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है टॉस का। इसीलिए मैं एक बार फिर रिमाइंड करवा रहा हूं कि टेलीग्राम से जो भी यूजर्स नहीं जुड़े हैं डिस्क्रिप्शन लिंक से जरूर ज्वाइन हो जाना, क्योंकि फाइनल जो टीम होगी ना वो वहीं आएगी। और अभी देखिए मैच के बारे में सिंपल सा लॉजिक है। देखिए अभी मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया है कि ये वार्म अप मैच है, तो स्मॉल लीग में तो आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा कम और ग्रैंड लीग की टीमों में आपका इन्वेस्टमेंट रहेगा ज़्यादा, या मैं ये कह सकता हूँ ग्रैंड लीग खेलना।
तो मैच देखिए गाबा के अंदर होगा। गाबा के अंदर आपको बताने की, देखिए सिंपल से वे में बता रहा हूँ, यहाँ पे फास्ट बॉलर बहुत अच्छा करते हैं, पिच जो है ना अच्छी बैटिंग होती है यहाँ पे, फास्ट मतलब बैटिंग प्लस पेसर्स, ये दो चीजें ध्यान देना, फास्ट बॉलर और अच्छी बैटिंग, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों लास्ट टी ट्वेंटी मैच के, अच्छा अच्छी बॉलिंग तो आप ये देख लो, लास्ट जो मैच हुआ था ना टी ट्वेंटी का, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल का, तेरह विकेट लिए थे फास्ट बॉलर्स ने और एक विकेट मिला था स्पिन बॉलर को, तो कितना ज्यादा डिफरेंस हो गया, बारह गुना, है ना, बारह गुना ज्यादा विकेट लिए थे स्पिन के कंपैरिजन में फास्ट बॉलर्स ने। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। इंडिया की प्लेइंग इलेवन की अगर मैं बात करता हूं, देखिए वैसे इनकी कोई प्लेइंग इलेवन नहीं होती है, कोई भी आके कब भी बैटिंग कर सकता है, कुछ भी हो सकता है, इनकी कोई प्लेइंग इलेवन सेट नहीं होती है, हमेशा ध्यान देना वार्म अप मैचेस की, है ना। लेकिन फिर भी मुझे उम्मीद है कि इंडियन टीम अपनी उस लाइनअप के साथ जाएंगी जिसके साथ वो वर्ल्ड कप में जाना चाहिए। हालांकि कुछ एक दो प्लेयर में रोटेशन हो सकता है, जैसे लाइकली आज ये भी मतलब, आ, मतलब मैंने कहीं देखा था कि भाई सूर्य कुमार यादव नहीं खेलेंगे, मे बी, मतलब श्योर नहीं हूं मैं, मतलब मोस्टली नहीं खेलेंगे, है ना। तो उनकी, उनके पैलेस में दीपक हुडा आ सकते हैं, या फिर लाइकली सेम जगह पे चौथे नंबर पे दिनेश कार्तिक आ जाए, तो ये पॉसिबिलिटी बनती है मैच में, ठीक है। तो देखिए मोस्टली रोहित शर्मा और केएल राहुल, और जिस तरीके से केएल राहुल की फॉर्म है, मैं आपको सबसे पहला सजेशन ये दूंगा, इंडियन टीम अगर टॉस जीत के बैटिंग करती है, और अगर आप ऐसे बंदे हो जिनको ग्रैंड लीग जीतनी है, मतलब कुछ भी हो जाए यार मुझे ग्रैंड लीग जीतनी है, तो आप एक काम करना, अगर सूर्य खेलता है तो इससे बेस्ट तो कोई है नहीं, लेकिन फिर वही बात है चौथे पे आता है, वरना इसको, इसको भाई सीधा कैप्टन दे दे। अगर ये ओपनिंग करने लग जाए ना, चाहे कोई सी भी टीम ले लो, सबको छोड़ के इसी को लोग कैप्टन देंगे, क्योंकि बहुत तगड़ा प्लेयर है भाई और फॉर्म बहुत ज्यादा। तो देखिए मैं कह रहा था राहुल के बारे में, देखिए राहुल भी बहुत अच्छी फॉर्म के अंदर है अभी। तो सिंपल सी बात यह है कि अगर इंडियन टीम बैटिंग करती है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम जब राहुल बैटिंग फर्स्ट पे आता है तो बहुत अच्छा स्कोर करता है, तो जब इंडियन टीम बैटिंग करती है तो आप चाहे बीस टीम के साथ खेलो या ग्यारह टीम के साथ खेलो, वो आपकी मर्जी है, या दो टीम के साथ या एक के साथ, है ना। बट एक सजेशन ये कि आपको ग्रैंड लीग जीतनी है तो आप एक काम करना, सारी टीम्स में राहुल को कैप्टन बना देना, क्योंकि देखिए होगा क्या, अगर राहुल, वैसे भी आप ग्रैंड लीग जीतने वाले तो हो नहीं, चाहे कितनी भी टीम बना लो, लेकिन मैं कम से कम आपको एक कॉन्फिडेंट दे रहा हूं, आपको कुछ ऐसी चीज बता रहा हूं जो शायद हो सकता है पहले आपने सुनी भी हो, लेकिन मोस्ट ऑफ द यूजर्स ने नहीं सुनी होगी। तो जैसे राहुल को आपने बीस टीम में कैप्टन बनाया, अब राहुल ने फिफ्टी मान लो एक बार के लिए, फिफ्टी बना दी, सबसे ज्यादा पॉइंट नहीं है लेकिन फिफ्टी बना दी, तो आपकी एक भी टीम विनिंग जोन से बाहर नहीं रहेगी, एक भी टीम, सारी टीम विनिंग जोन में रहेगी। लेकिन राहुल ने सबसे ज्यादा अगर रन्स बनाए, यानी ड्रीम इलेवन में सबसे ज्यादा पॉइंट राहुल क्या है, तो फिर आपके पास बीस कॉम्बिनेशन होंगे और बीस कॉम्बिनेशन अलग-अलग तरीके के, तो फिर वहाँ पे आपकी विनिंग बहुत हाई हो जाएगी। और ये मैं राहुल के बारे में ही नहीं बोल रहा हूँ, आप इन, यही चीज़ आप रोहित शर्मा पे अप्लाई कर सकते हो, यही चीज़ आप डिवोन कन्वे पे अप्लाई कर सकते हो, पांड्या पे कर सकते हो, ये डिपेंड आपके ऊपर करता है। मैं ज-, मैंने जैसा आपको एग्जाम्पल दिया है, और राहुल के बारे में इसलिए बोला हूँ क्योंकि राहुल की फॉर्म अभी सबसे बेस्ट मतलब है, और प्लस पॉइंट ये है कि इंडियन बैटिंग जब भी करती है तो ये बहुत अच्छा स्कोर करता ही करता है। लास्ट के पाँच चार मैच में फिफ्टी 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 है, ठीक है। उसके बाद विराट कोहली है, one of the top level का प्लेयर, मतलब माय फेवरेट प्लेयर। हो सकता है आपका राहुल हो, कोहली मतलब रोहित शर्मा हो, बट भाई मेरा तो विराट कोहली है। तो बट वही चीज़ है, मतलब ये अभी स्कोर अच्छा कर नहीं पा रहा है, तो भाई हम, हम लेंगे लेकिन एज अ नॉर्मल प्लेयर। उसके बाद सूर्य कुमार यादव है, अलग ही अलग ही फॉर्म में, ये बहुत ही अलग फॉर्म में ये तो, ठीक है। ऋषभ पंत है, फिर हार्दिक पांड्या, दीपक हुड्डा, दिनेश कार्तिक, अक्षर, फिर रविचंद्रन अश्विन। देखिए बैटिंग तो मोस्टली ऐसे ही आएगी, है ना, ये तो आपको पता ही है। और बॉलिंग अटैक अगर आप देखोगे तो बॉलिंग में, अ, हर्षल है, मोहम्मद शमी, भुवी है, अर्शदीप है, यूजी है। ओपनिंग मोस्ट प्रोबेबली भुवनेश्वर और अर्शदीप, डेथ में मोहम्मद शमी, अर्शदीप या हर्षल पटेल, जैसा लास्ट मैच में हुआ था। न्यूजीलैंड की तरफ से गप्टिल और फिन एलन मोस्टली ओपनिंग करने चाहिए, है ना। और फिर मार्क चैपमैन, यहाँ से एक चीज़ ये ध्यान देना, वैसे कॉनवे भी वन ओपनिंग करते हैं तो मैं भी हो सकता है जैसे फिन एलन और कॉनवे ओपनिंग कर ले, या हो सकता है गप्टिल और फिन एलन ओपनिंग कर ले और वन डाउन आ जाए डिवोन कॉनवे, ये हो सकता है, नहीं ये होता ही है, होता ही है यार मैच में। लेकिन ये मेनली मैंने इनको इसलिए डाउन लिखा है क्योंकि ये वार्म अप मैच है और वार्म अप मैच में भाई कुछ भी पॉसिबल है। तो Martin Guptill, Finn Allen mostly opening, फिर Chapman, Williamson, Phillips, Mitchell and Conway, Neesham, Santner, Sodhi, Ferguson, Milne, Boult, Michael Bracewell और टिम साउदी। उसके बाद ओपनिंग बोल्ट और लॉकी फर्ग्यूसन, डेथ में एडम मिलने और टिम साउदी, या बोल्ट भी आ सकता है मिल, मिलने के पहले इसमें, ठीक है। तो ये नॉर्मल मतलब एनालिसिस होता है। अभी मैं आपको डेमो टीम प्रोवाइड करता हूँ, बाकी जो फाइनल टीम होगी वो तो जैसा मैं आपको बोल चुका हूँ पहले ही स्टार्टिंग में कि वो टेलीग्राम पे मिलेगी, तो जो भी यूजर्स नहीं जुड़े हैं डिस्क्रिप्शन लिंक से जरूर ज्वाइन कर लेना। अब देखिए विकेट कीपर सेक्शन की बात आती है, फिन एलन सबसे बेस्ट ऑप्शन है। देखिए दिनेश कार्तिक भी अच्छा है, ऋषभ पंत भी, कॉनवे भी, लेकिन फिन एलन टॉप ऑर्डर में ही बैटिंग करेगा, ये सबसे बेस्ट बात है। इसीलिए जो बेस्ट चॉइस है वो यही रहेगा मेरे अकॉर्डिंग। बाकी देखिए कॉनवे अगर ओपनिंग पे आ गया या वन डाउन आ गया तो फिन एलन कुछ भी नहीं अड़ता इसके आगे, लेकिन हिटर फिन एलन खतरनाक है, ठीक है। तो मैंने उस प्लेयर को लिया है जिसके पॉसिबिलिटी ज़्यादा है परफॉर्मेंस दिखाने की। बैटिंग सेक्शन में रोहित शर्मा ओपनिंग ही करेगा, उसके साथ साथ राहुल भी ओपनिंग करेगा। राहुल की फॉर्म कंटिन्यू करने के लिए रोहित शर्मा मुझे नहीं लगता है ब्रेकडाउन करेगा बैटिंग ऑर्डर में, तो मैं भी मोस्टली यही दोनों ओपनिंग करने चाहिए। फिर विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव को मैं तभी लूँगा जब इंडियन टीम बैटिंग करती है, जब बॉलिंग करेगी तो मैं नहीं लूँगा, है ना। अभी के लिए तीन प्लेयर, फिर चौथा मार्टिन गप्टिल, क्योंकि ये भी लगभग श्योर है, या तो ओपनिंग या वन डाउन। ऑलराउंडर सेक्शन में हार्दिक पांड्या, है ना, उसके अलावा यहाँ पे नीशम है, ब्रेसवेल है, सेंटनर है, अश्विन है, आप जिसके साथ जाना चाहो जा सकते हो, लेकिन ये बात ध्यान देना स्पिनर्स को हेल्प कम मिलती है फास्ट बॉलर्स के कंपैरिजन में। इसीलिए मैंने मैक्सिमम जो प्लेयर्स लिए बॉलिंग सेक्शन में फास्ट बॉलर्स को लिया है। देखिए ट्रेंट बोल्ट के बॉलिंग के जो चांसेज है ना थोड़े बहुत रेयर है, और लेकिन इंडियन टीम में सामने तो मोस्टली बॉलिंग करनी चा-, मतलब करना चाहिए इनको। तो Boult important pick, but, but आप तो ये देख लो जो मतलब दोनों साइड से जिनके हाई चांसेज हो ना बॉलिंग के, कि हाँ यार ये तो बॉलिंग करेंगे ही करेंगे, उनको आप लेके चलो ताकि आपको कोई दिक्कत ही ना हो। तो मैंने अभी एक फर्ग्यूसन के अलावा यहाँ सोडी को भी ले सकते हो, मिलने को भी ले सकते हो, लेकिन बोल्ट ही को ले लो क्योंकि आज ये टीम इंडियन टीम है तो मोस्टली बॉलिंग करेगा बोल्ट। तो ये मेरी टीम इस मैच के लिए रहने वाली है। बाकी आप सऊदी के प्लेस में जैसे फर्ग्यूसन हो गया या फिर बोल्ट के प्लेस में फर्ग्यूसन हो गया, अदर गुड ऑप्शंस में आप आओगे नीशम, ब्रेसवेल, ये अदर ऑप्शंस बन जाते हैं। लेकिन मैंने क्यों नहीं लिया है उसका रीज़न मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। भुवी के प्लेस में आप चाहो तो यहाँ से हर्षल पटेल हो गए, अर्शदीप हो गए, एंड बैटिंग सेक्शन में सूर्य कुमार यादव। देखिए सूर्य को तो मैं जरूर लूँगा जब इंडिया बैटिंग करेगी, और नहीं करेगी तो और नहीं खेलता तो, तो, तब तो, तो बात ही अलग है। तो अभी के लिए मेरी ये डेमो टीम है और इसमें जो है ना कैप्टन है के एल राहुल, और वाइस कैप्टनसी की बात आती है तो मोहम्मद शमी मेरा वाइस कैप्टन है। बाकी आप चाहो तो हार्दिक पांड्या, विराट कोहली, इवन रोहित शर्मा भी बहुत अच्छे ऑप्शन है वीसी के लिए। ये मेरी डेमो टीम है और ये मैं केवल स्मॉल लीग में आपको इतना और क्लियर कर दूं, हेड टू हेड कॉन्टेस्ट खेलूंगा और वो भी बहुत कम इन्वेस्टमेंट पे, क्योंकि देखिए ये वो मैच नहीं है जिसमें हम हाई इन्वेस्टमेंट करें, ये डेमो मैचेस हैं, डेमो टीम डेमो मैचेस, क्योंकि ये जस्ट ओनली एग्जाम्पल से टीमों के लिए कि उनको कितना सुधार करना चाहिए और हर प्लेयर को मौका मिलेगा तो वो चीज़ें आ जाती है। इसीलिए मैंने वीडियो भी इसलिए बनाई है क्योंकि ईसीएस के मैचेस आज बहुत ज़्यादा रिस्की है, वरना मैं वही खेल लेता। ठीक है, तो कैप्टन राहुल, वाइस कैप्टन आपका मोहम्मद शमी। जो भी टीम में चेंजेस होंगे वो टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। मैं एक बार फिर रिमाइंड करवा दूं, जो यूजर्स टेलीग्राम से नहीं जुड़े डिस्क्रिप्शन लिंक से जरूर ज्वाइन कर ले, ठीक।